हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे Accounting For Partnership Firm में करंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट के कॉन्सेप्ट को लेके आएँगे, ठीक है। तो ये हमारा Part 6 है, स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हो, Accounting For Partnership Firm में तीन तरीके के अकाउंट बनते हैं। जैसा कि पहले वीडियो में आपने देखा था, partners, sorry, profit and loss account, partners profit and loss appropriation account और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तीन तरीके के अकाउंट अभी हम लोग पाँच वीडियोस में बनाते हुए आ रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से हमारे क्वेश्चंस लग रहे थे। अब इसमें नया क्या है, देखिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कुछ भी नया नहीं है, जैसे आप बनाते थे वैसे बनाएँगे, ठीक है। अगर क्वेश्चन में प्रॉफिट एंड लॉस का कंटेंट दिया हुआ है तो उसकी आपको एंट्री प्रॉफिट एंड लॉस में करनी होगी। अगर क्वेश्चन में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का कुछ नहीं दिया है तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आप नहीं बनाएँगे। उसके बाद आते हैं पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट। तो पीएल अप्रोप्रिएशन के कंटेंट्स होते ही हैं, आपको सारे कंटेंट्स को ढूंढने हैं और उसको एज इट इज़ यहाँ पे लिख देना है। तो बाकी पाँच वीडियो में आपने उसी तरीके से क्वेश्चन लगाया है। अब आते हैं नेक्स्ट। अब जो हमारा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनेगा वो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हमारा दो तरीके का बनता है। पहला होता है when the capital are fluctuating, दूसरा है when the capital are fix. तो एग्ज़ाम में कैसे लिख के आएगा कि आप फ्लक्चुएटिंग कैपिटल बनाइए, या फिर एग्ज़ाम में ऐसा लिख के आएगा कि यहाँ पे कैपिटल फिक्स है और आप कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट दोनों बनाइए। तो आपको इसमें परेशान नहीं होना है। अगर आपको फिक्स वर्ड दिखता है तब आप कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट दोनों बनाएँगे, और अगर खाली कैपिटल अकाउंट बना लिखा हुआ है क्वेश्चन में तो आप फ्लक्चुएटिंग बनाएँगे। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, अगर एक क्वेश्चन में खाली फ्लक्च खाली कैपिटल अकाउंट लिखा है तो आप फ्लक्चुएटिंग बनाएँगे, और कैपिट और क्वेश्चन में कैपिटल करंट दिया हुआ है या फिर लिखा हुआ है the capital are fix, तो आप इसका मतलब हो गया कि आपको कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट दोनों बनाना पड़ेगा। तो ये इतना टफ नहीं है। अभी तक जो हम लोग ने सीखा है, हम लोग ने सीखा है आ, पहला वाला when the capital are fluctuating. तो अभी तक जो हम लोग प्रोफार्मा यूज़ कर रहे थे पाँच वीडियोस में, हम लोग यूज़ कर रहे थे फ्लक्चुएटिंग का। तो मतलब फ्लक्चुएटिंग कैपिटल बनाना आपको आता है। हमें इस वीडियो में सीखना है कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट। तो हम लोग लोग कुछ टेक्निक से सीखेंगे कि आपको जो फ्लक्चुएटिंग आता है उसी से आप सीख लें ये दोनों अकाउंट बनाना। तो देखते हैं कैसे बनेगा। तो देखिए ये आपका फ्लक्चुएटिंग है, मैंने रेड कलर से आपको दिखा दिया है। ये जो रेड कलर से मैंने ये हाईलाइट किया है, ये सब चीज़ें इसमें से अलग हो जाएँगी। किसमें? जब आप बनाओगे कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट। फ्लक्चुएटिंग में आपने यही बनाया है, जैसे आपने बनाया वैसे ही आप ऐसे बना दोगे। अभी तक जैसे आप क्वेश्चन लगाते हुए आ रहे हो, ठीक है। लेकिन जब आप नेक्स्ट लेवल पे जाओगे कैपिटल अकाउंट करेंट अकाउंट पे, तो कैपिटल अकाउंट करेंट अकाउंट में ये रेड वाली चीज़ें इसमें से हट जाएंगी और ये ब्लैक वाली चीज़ें इसमें रहेंगी, ठीक है। तो इसको समझने के लिए हम लोग इसका प्रोफार्मा देखते हैं कैपिटल अकाउंट करेंट अकाउंट का। तो फ्लक्चुएटिंग में कोई प्रॉब्लम है नहीं, फ्लक्चुएटिंग से आप क्वेश्चन लगा ही रहे थे, ठीक है। तो ये देखिए, अब नेक्स्ट आता है हमारा कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट का क्वेश्चन कैसे लगता है। तो ये देखिए, हम लोग ने किया क्या है, इसको कैपिटल अकाउंट अलग कर दिया है और करेंट अकाउंट अलग कर दिया है। तो जो हमारा कैपिटल अकाउंट था रेड वाला, ये देखिए इन दोनों को रेड वाला उसको ऊपर कर दिया है। तो बाय बैलेंस बीडी हो गया, ओपनिंग बैलेंस, यहाँ पे जो कैपिटल आपने इन्वेस्ट किया है बिजनेस में, मतलब जो आपका ओपनिंग कैपिटल वो यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे। उसके बाद अगर कोई कैपिटल इंट्रोड्यूस किया जा रहा है तब आप यहाँ पे ऐड करेंगे, नहीं तो ये जगह खाली रहेगा। और उसके बाद अगर कोई कैपिटल विड्रॉ होता है, बिजनेस से कोई कैपिटल निकाला जाता है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे और फिर बैलेंस सीडी कर देंगे, मतलब उसको क्लोज कर देंगे। तो कॉन्सेप्ट यहाँ पे ये है कि अगर आप कैपिटल अकाउंट बना रहे हैं तो कैपिटल अकाउंट के केस में खाली कैपिटल ओपनिंग कैपिटल लिखते हैं और कैपिटल जो आता है और कैपिटल जो जाता है वो लिखते हैं। मतलब ओपनिंग कैपिटल ये हो गया, ये कैपिटल आता है और ये हो गया आपका कैपिटल जाता है। अगर हम कैपिटल विड्रॉ कर रहे हैं तो उसको आप सेपरेट अब कैपिटल अकाउंट में दिखाएंगे और उसके बाद जो चीज़ें बच रही हैं वो सब चीज़ें आपकी करंट अकाउंट में आएगी। बस देखिए यहाँ पे नया क्या है, बैलेंस बीडी और बैलेंस सीडी। ये क्या चीज़ है, ये एग्ज़ाम में आपको दिया रहेगा क्वेश्चन में कि करंट अकाउंट का बैलेंस। तो करंट अकाउंट का अगर बैलेंस दिया है तब तो आप यहाँ पे अगर देखिए बैलेंस जो करंट अकाउंट का रहेगा वो डेबिट और क्रेडिट बैलेंस देगा। अगर क्रेडिट बैलेंस देता है तो उधर लिखेंगे और डेबिट बैलेंस देता है तो उधर लिखते हैं। तो कुछ क्वेश्चन में क्या होता है, balance B D balance C D देता ही नहीं है, तो फिर आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप उसको ब्लैंक छोड़ देंगे, आप क्वेश्चन यहाँ से लगाना शुरू करेंगे। और बाकी देखिए कुछ भी चेंज नहीं है, सब कुछ वैसे ही है जैसे आप बाकी के पेपर्स में, बाकी के वीडियोस में क्वेश्चन लगा रहे थे, उसमें अलावा कुछ भी चेंज नहीं है। आपने इसका कितना क्वेश्चन लगा चुका है, आपने कई बार प्रैक्टिस भी कर चुके हैं आप, ठीक है। अब आपको करना क्या है, बस खाली इसको अलग कर देना है इन दोनों अकाउंट को, और आपका ये आप कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसको एक, अब इस टाइप का एक क्वेश्चन लगा के देखते हैं ताकि आपको और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो ये जो क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ ये पार्ट फाइव का ही क्वेश्चन है, जो पार्ट फाइव में क्वेश्चन था सेम वही क्वेश्चन मैंने दिया है, बस खाली इसमें एक लाइन ऐड कर दिया है, partners capital and current account भी आपको बनाना है, ठीक है। तो पार्ट फाइव का क्वेश्चन आप लगा चुके हैं, वही सेम क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग अब पार्टनर्स कैपिटल और करेंट अकाउंट बना के देखते हैं।
तो ये देख, ये था कमीशन निकालने का तरीका। पार्ट फाइव के वीडियो में मैंने कमीशन निकालना आपको सिखाया है। फिर से बता दे रहा हूँ कि जो भी हमारा प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट में से यहाँ पे क्वेश्चन में दिया था कि आफ्टर डिडक्टिंग कैपिटल, तो कैपिटल को हमने माइनस किया, हमारा आंसर आया सिक्स सिक्स लाख टेन थाउजेंड, उसका टेन परसेंट निकाला, ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन जो था, we will get commission on profit fifteen percent after deducting interest, capital, salary and all commission. तो इंटरेस्ट तो पहले कैपिटल घटा दिए, फिर सैलरी घटा दिए, फिर इंटरेस्ट घटा दिए, ऑल कमीशन था इसीलिए into fifteen upon one fifteen करके आंसर ले आए। तो ये आपको पहले वीडियो में डिस्कस हो चुका है और पिछले वाले वीडियोस में एक थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, मिसप्रिंट हो गया था, उसको ही मैं आपको बता दे रहा हूँ क्या मिसप्रिंट हुआ था, उसको आप सही कर लीजिएगा। तो ये इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, जैसे आप क्वेश्चन लगाते हैं, पार्टनर्स सैलरीज आपने लिख दिया यहाँ पे, पार्टनर्स कैपिटल आपने लिख दिया, पार्टनर्स कमीशन आपने लिख दिया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग में वही सिक्स अपॉइंट ट्वेल्व वाला फॉर्मूला लगेगा, और प्रॉफिट आपने लिख दिया और आपने आंसर यहाँ पे ला के इसको बांट दिया। तो ये पिछले वाले भी वीडियो में सेम था, कुछ भी चेंज नहीं था। अब आते हैं नेक्स्ट। अब देखिए यहाँ पे चेंज क्या हुआ, चेंज हमने क्या किया, अब यहाँ पे बैलेंस जो था चार साढ़े चार लाख और पाँच लाख रुपए, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड और फाइव लाख रुपीज़ हमने एज इट इज़ लिख दिया। लेकिन हमने इस क्वेश्चन में कैपिटल इंट्रोड्यूस नहीं किया था, इसलिए मैंने यहाँ ब्लैंक छोड़ दिया है। आपको ये लिखना ही नहीं है बाय कैश बाय बैंक। अभी पहला इंट्रोडक्टरी वीडियो था इसलिए मैंने यहाँ पे ब्लैंक छोड़ दिया ताकि आप कंफ्यूज ना हो, तो आपको तो ये लिखना ही नहीं है बाय कैश, ठीक है। और यहाँ पे भी कैपिटल विड्रॉ नहीं हुआ है, तो यहाँ पे भी बाय कैश ये पूरा रेड वाला चीज़ आपको यहाँ वाला ये इतना नहीं लिखना है, डायरेक्टली आप इसको अकाउंट खाली क्लोज कर देंगे। मैंने इसलिए लिख दिया ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो, एग्ज़ाम में आपको नहीं लिखना है, तो खाली आप ओपनिंग और क्लोजिंग करके यहाँ छोड़ देंगे। मतलब कैपिटल से रिलेटेड जितनी चीज़ें हैं वो कैपिटल अकाउंट में जाएंगी, और कैपिटल से रिलेटेड एक ही चीज़ है, दो चीज़ है, पहला है ओपनिंग कैपिटल, दूसरा है इंट्रोडक्शन ऑफ कैपिटल और विड्रॉल ऑफ कैपिटल। तो ये हो गया हमारा ओपनिंग कैपिटल, ये हो गया हमारा इंट्रोडक्शन ऑफ कैपिटल, ये हो गया विड्रॉल ऑफ कैपिटल। फिर हमने यहाँ पे उसको क्लोज कर दिया। क्लियर है? तो यहाँ तक क्वेश्चन आपका समझ में आ गया। अब आते हैं हम लोग फ्लक्चुएटिंग, अब इसके आ, क्या सॉरी करंट अकाउंट में। अब करंट अकाउंट में देखिए मैंने बैलेंस का जगह यहाँ पे छोड़ दिया है, क्योंकि आपको ये बनाना ही नहीं है बैलेंस अकाउंट, बैलेंस बीडी लिखना ही नहीं है, मैंने इसलिए छोड़ दिया ताकि इस क्वेश्चन में कोई कैपिटल करंट अकाउंट का कोई बैलेंस नहीं दिया था अलग से, तो मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है। और देखिए यहाँ पर इधर का भी बैलेंस सीडी मैंने छोड़ दिया है, तो इसमें आप डैश लगा दिए, आप इसको बनाएं चाहे ना बनाएं कोई दिक्कत नहीं, इसको मत ही बनाइए तभी अच्छा है। अब आते हैं, खाली आपको समझने के लिए मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है। ये देखिए इसका कोई काम नहीं है, क्यों? क्योंकि इस क्वेश्चन में करंट अकाउंट का बैलेंस नहीं दिया है। अब देखिए बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, और बाय पार्टनर सैलरी। हाँ मैं आपको बता दूँ, जो पार्ट फाइव का वीडियो था मैंने गलती से यहाँ पे ये तो लिखा ही है, मगर बीच में बीस हज़ार बीस हज़ार यहाँ लिखा हुआ है, तो उसको आप सही कर लीजिएगा, बाकी सब कैलकुलेशन सही। वो थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था, ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पे आ गया था, इसीलिए मैंने उसी क्वेश्चन को फिर से यहाँ पे लगा दिया है ताकि जो बच्चे उधर कंफ्यूज हो रहे हों उनका कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हो जाए। तो देखिए पार्टनर सैलरी हो गया, उसके बाद पार्टनर्स कमीशन हो गया, कमीशन लिख दिया, फिर पीएल अप्रोप्रिएशन लिख दिया। अब यहाँ पे हम लोग ने ड्राइंग लिख दिया और यहाँ पे हम लोग ने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लिख दिया। अब इसको बैलेंसिंग कर दिया, ए का ए से बैलेंस कर दिए। कैसे बैलेंस करेंगे, इसको पूरा जोड़ दीजिए, इसमें से वन और टू ये दोनों माइनस कर दीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा। इसमें कैसे बैलेंसिंग होगा, ये पूरा आप जोड़ दीजिए, इसमें से वन और टू ये माइनस कर दीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो बहुत ही ईजी है कैपिटल अकाउंट, मगर समझेंगे तब, ठीक है। इसीलिए मैं कहता हूँ एक वीडियो जब भी मैं भेजूँ उसको दो तीन बार देखिए ताकि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। क्लियर है। अब आते हैं नेक्स्ट, तो उसी पे बेस्ड सेम क्वेश्चन है जो आपको पिछले वीडियो में दिया गया था, लेकिन इसमें आपको आ, ये देखिए कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट बनाना है। तो इसमें आप कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट बनाइए और प्लस आपका इसमें इसका भी हैबिट हो जाएगा क्वेश्चन लगाने का, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं जिसमें कमीशन का क्वेश्चन पूछता है, तो इसका भी आप बार बार प्रैक्टिस करिए। पहला क्वेश्चन ये हो गया और दूसरा क्वेश्चन ये हो गया, तो ये दोनों सॉल्व कर लीजिए। Thank you.